FAISAL SIDDIQUI का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उसको बताया जा रहा है कि वो एसिड अटैक को प्रमोट कर रहे हैं। सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए। बीजेपी के पार्टी मेंबर तेजिंदर पाल सिंह बग्गा ने इस वीडियो को शेयर करते हुए ट्वीट पर रेखा जी को टैग किया। रेखा जी ने इस वीडियो को चेक किया और उस पर एक्शन लिया। रेखा जी NCW की चेयरपर्सन हैं। उन्होंने इस वीडियो को एक्शन लेते हुए मुंबई महाराष्ट्र पुलिस के DGP और इंडियन tiktok को चिट्ठी लिखी। उसके बाद उन्होंने एक ट्वीट पर वीडियो शेयर की।
एसिड अटैक को बढ़ावा देते हुए एक tiktok पर वीडियो जारी किया है। उस पर संज्ञान लेते हुए मैंने महाराष्ट्र DGP को एक चिट्ठी लिखी है कि इनके फैज़ल के अगेंस्ट कार्रवाई की जाए। मैंने एक चिट्ठी tiktok को भी लिखी है कि इनको ब्लॉक किया जाए, जबकि वो वीडियो हटा दिया गया है हमारी बात करने के बाद। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आगे आने वाले समय में भी सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स इस तरह के वीडियोस या इस तरह के मैसेजेस जो समाज की कुरीतियों को बढ़ावा देते हों उनको पोस्ट ही ना होने दिया जाए, और अगर पोस्ट हुए हैं तो ऐसे व्यक्तियों को डिलीट कर दिया जाए प्लेटफॉर्म।
उसके बाद इसको टीवी और न्यूज़ चैनल पर भी दिखाया गया। उसके बाद FAISAL SIDDIQUI बोले कि हे फैम, जैसे कि आप देख रहे हैं कि मुझे एसिड अटैक प्रमोट करने का इल्ज़ाम लगाया हुआ है। इस वीडियो का हाफ पार्ट कट करके ऐसा दिखाया जा रहा है कि मैं एसिड अटैक को प्रमोट कर रहा हूँ। मैं आपको पूरी वीडियो दिखा रहा हूँ जहाँ पे मैं पानी पी रहा हूँ। समझने की बात यह है कि वो पानी है, एसिड कौन पीता है। इस वीडियो में जिस लड़की को देखा जा रहा है वो लड़की फैबी है, प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट। पहले भी मैंने उस लड़की के साथ कोलेब किया है, उसके साथ कई वीडियो बनाई है उसी मेकअप पर। उसका खुद का तरीका है अपने आर्ट को प्रमोट करने का। ये किसी भी तरीके से एसिड अटैक को प्रमोट नहीं करता। सबका अपना अपना तरीका होता है अपने आर्ट का प्रमोट करने का। उसके बाद उन्होंने एक एग्जाम्पल भी दिया। उसके बाद भी लिख रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, फिर भी लोग मुझे टारगेट कर रहे हैं। एक महीने पहले ये वीडियो डाला था और अब इस वीडियो को टारगेट किया जा रहा है। शायद tiktok वर्सेस YouTube चल रहा है, इसकी वजह से ये टारगेट किया जा रहा होगा। फिर भी मैं इस वीडियो को डिलीट कर रहा हूँ और अपने अकाउंट को प्राइवेट कर रहा हूँ। मैं ऐसी कंट्रोवर्सी में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। अगर मैं माफ़ी चाहूँगा किसी को भी मेरी बात का हर्ट हुआ हो तो। मेरा इरादा किसी को हर्ट करने का नहीं था। सोशल मीडिया influencer होने के नाते इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को मैं समझा और मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर मेरी इस बात को कोई हर्ट हुआ हो तो। इस वीडियो को रिएक्ट करते हुए लक्ष्मी अग्रवाल ने एक वीडियो बनाई और टेक्निकल गुरुजी ने भी रिएक्ट किया इस वीडियो पर। आइए देखते हैं उन्होंने क्या बोला इस वीडियो के बारे में।
ये वीडियो FAISAL SIDDIQUI के लिए। फैजल जी, आप अपने आप को क्या समझते हैं? जिस तरीके से आप एसिड अटैक को प्रमोट कर रहे हैं कि एक लड़की ने मना किया और उसके ऊपर आप एसिड डाल दें, आपको कितने सारे लोग फॉलो करते हैं और आप अपने वीडियो के थ्रू इतने गंदे मैसेज दे रहे हैं। आपको पता भी है कि एसिड के एक बूंद से कितना दर्द होता है? आप ये चेहरा देख रहे हैं, ये एसिड अटैक से ही हुआ है। समझ में आई? आप एक बूंद ना एसिड अपनी ना उंगली में डाल के देखिए, तब आपको समझ में आएगा कि एसिड अटैक का दर्द होता क्या है। और आप क्रिएटर है, आप इस तरीके के क्रिएटर है, मैं सोच भी नहीं सकती कि tiktok ऐसे लोगों को भी क्रिएटर बना सकता है। क्या क्रिएटिविटी कर रहे हैं आप अपने वीडियो के थ्रू। अगर आपको फेमस ही होना है ना, तो अच्छे वीडियो बना के फेमस होइए, ऐसे वीडियो बना के नहीं। हम दिन रात मेहनत करके वायलेंस में रोकने की कोशिश कर रहे हैं और आप वायलेंस।
बात करते हैं अगले अपडेट के निकल के आता है tiktok के बैन को लेकर। मतलब यहाँ पे भैया ट्विटर के ऊपर नंबर 1 पे हैशटैग ट्रेंड कर रहा है tiktok के बैन का। और ऐसे दोस्तों जो NCW है, बोले तो National Commission for Women है, उसने भी दोस्तों एक रिपोर्ट जो है वो फाइल की है एक tiktoker क्रिएटर के अगेंस्ट, जहां पे दोस्तों एक वीडियो सामने निकल के आई है जहां पे एसिड अटैक को प्रमोट किया जा रहा है। मतलब पता नहीं कहां कहां से ढूंढ ढूंढ के ऐसा कंटेंट दोस्तों सामने आता है, मतलब दिमाग में कुछ और शायद क्रिएट करने के लिए है नहीं है, पता नहीं क्या वाहियात सी बातें हैं। But anyway.
आज की वीडियो में बस यही था दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना, लाइक करना। Thank you so much.